दोस्तों, मैं अमित शास्त्री आप सभी से निरंतर हिंदी व्याकरण के प्रश्नों पर, अनेकों प्रश्नों पर चर्चा कर चुका हूं, आगे करता हूं। तो दोस्तों, आपने अभी तक पिछले वीडियो ना देखे हों तो चैनल पर जाकर के प्लेलिस्ट में ज़रूर देखें, क्योंकि वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। और आज के हम वीडियो पर चर्चा करें कि चरण कमल बंदो रघुराई में कौन सा अलंकार है। कई बार एक पंक्ति में अलंकार पूछा गया है, तो आपको बता दें कि चरण कमल बंदो रघुराई, तो चरण कमल यहाँ पर उपमान उपमेय भाव है, रूपक अलंकार है। ठीक है, जहाँ पर उपमान उपमेय भाव आता है कि चरणों की तुलना कैसे की गई है, कमल से। ठीक है, विशेषण यहाँ पर बतलाया गया, विशेषण विशेष्य भाव है, तुलना नहीं की गई, विशेषण विशेष्य भाव है कि उनके चरण कैसे हैं, कमल के समान, इसलिए रूपक अलंकार है। आगे, मुहावरे अपना सामान्य अर्थ ना देकर खाली स्थान अर्थ प्रकट करते हैं। सामान्य अर्थ नहीं देते तो कौन सा अर्थ देंगे भाई, सामान्य नहीं दे रहे हैं तो विशेष अर्थ प्रकट करते हैं। ठीक है, विशेष अर्थ करते हैं। एक और बात बता दें, आपने पिछले वीडियो ना देखे हो तो आप यूट्यूब पर सर्च करें टॉप फिफ्टी स्टडी और जाकर के हमारे इस चैनल से आप जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा है, कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा क्या है? ठीक है, तो आपको बता दें कि कपटी मित्र मतलब आस्तीन का सांप। चार दिन की चांदनी फिर अंधियारी रात, लोकोक्ति का क्या अर्थ है? ठीक है, चार दिन की चांदनी फिर अंधियारी रात का अर्थ है कि भैया थोड़े दिन का सुख। बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हैं, ऐसे ही प्रश्न पेपर में आते हैं, याद रखिएगा, पूरे सिलेबस के अनुसार हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बादल का पर्यायवाची है? बादल का पर्यायवाची है पूछा है, तो जल्दी से बता दीजिए। देखो, हमने आपको बताया था कि जैसे पहले ही बता चुके ट्रिक कि नीर मतलब पानी को, दा मतलब देने वाला। ठीक है, तो भाई क्या हो जाएगा, बादल। पानी कौन देता है? बादल, दा मतलब देने वाला। आप कोई कहे नीरज, तो नीर मतलब पानी, जा मतलब उत्पन्न होने वाला। तो जो नीरज कहते हैं किसको? कमल को, क्योंकि अब उसमें उत्पन्न होता है। नीरज दा मतलब देने वाला, तो पानी को कौन देते हैं? बादल, ऐसे। ठीक है, अंबुज, अंबु, अंबु मतलब जल और जा मतलब जन्म लेने वाला, तो इस प्रकार से अपन कमल को बोल सकते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। जल्दी से एक दो क्वेश्चन ऐसे आई जाते हैं। तो भारत में अनेक जाति, अब यहाँ अनेक बोल रहा है लेकिन यहाँ एक वचन दे रहे, नहीं अनेकों जाति, अनेकों नहीं होता, अनेक वैसे ही अपने आप में बहुवचन है, अनेकों करने की जरूरत ही नहीं है। भारत में अनेक जातियां हैं, हाँ ठीक है, अनेक और जातियां बहुवचन, ठीक है, सी नंबर का ठीक हो जाएगा। ठीक है, अनेक को कहीं अनो अनेकों लिखा हो तो आप गलत कर दें, क्योंकि अनेक अपने आप में बहुवचन है। ऐसे प्राण को कहीं प्राणों लिखा हो तो भी गलत कर देना, क्योंकि प्राण अपने आप में बहुवचन है। ठीक है, निम्नलिखित वाक्यों के लिए एक शब्द चुनिए। किसी की सहायता करने वाला, जो किसी की सहायता करता है दोस्तों, उसको आप क्या कहेंगे? तो उसको कहेंगे सहायक।
भला चाहने वाला, जो किसी का भला चाहता उसके लिए क्या कहेंगे? जल्दी से कमेंट में आपको उत्तर बताना है, हमारे बताने से पहले स्पीड तेज होनी चाहिए, कमेंट खोल करके रखें। तो भला चाहने वाला मतलब हित चाहने वाला, तो उसको बोलेंगे हितैषी, हितैषी, ठीक है। आठ अध्याय हैं जिसमें यह किस समास का उदाहरण है? आठ अध्याय संख्यावाच्य दिगु होता है। पहले हम आपको अच्छे से पढ़ा चुके हैं समास, आप हमारे चैनल पे जाके आपने वीडियो भी देख लिया होगा शायद समास का, तो बनने लगे होंगे, ठीक है। तो आठ अध्यायों का समूह मतलब अष्टाध्यायी, तो दिगु समास हो जाएगा, संख्यावाच्य दिगु, प्रथम पद संख्यावाची हो। नीचे दिए गए शब्दों में तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तत्सम का आपको चयन करना है, जल्दी से बता दीजिए दोस्तों कौन सा शब्द तत्सम है। तो आपको बता दें कि तैल शब्द तत्सम है, ठीक है, तैल बोलते हैं किसमें? संस्कृत में तैल बोलते हैं, संस्कृत के शब्द हिंदी में आ गए वैसे प्रयोग हो रहे, तो इस प्रकार से तत्सम हो जाएगा। इनमें देखना है इन चार में कौन सा शब्द तत्सम है, जल्दी से बता दीजिए। गाय, गो, गे, गया। जल्दी से बता दें दोस्तों, कमेंट कर दें उत्तर कौन बताता है पहले सही उत्तर, तो आपको बता दें गो, ठीक है, ये क्या हो जाएगा? तत्सम हो जाएगा गाय का। त्वरित का तद्भव है, त्वरित, त्वरित मतलब होता है शीघ्र, तो इसका तद्भव क्या बना देंगे आप? त्वरित का तुरंत या तुरंत, हाँ ऐसे दोनों लिखे जाते हैं, तो बी और सी दोनों हो जाएंगे, ठीक है, इस प्रकार से। निम्नलिखित में सही वर्तनी बताइए भाई, सही वर्तनी किसकी है? तो षष्ठम, माँ हलंत आएगा और षष्ठ ऐसे लिखा जाएगा, षष्ठम हो जाएगा। हाँ दोस्तों आगे देखते हैं, निम्नलिखित में ऐसे कौन सा जोड़ा सही नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा सही नहीं है निम्नलिखित में से। तो यहाँ पे बेटी बेटियां सही है, डिबिया डिबियां ये गलत है, यही सही नहीं है, मतलब इसका उत्तर यही हो जाएगा। बधु बधुएं सही है, श्रोता श्रोतागण सही है, ठीक है, सबके बहुवचन बता दीजिए, लेकिन डिबिया का डिबिया सही नहीं है, तो इसका उत्तर ये हो जाएगा, ये नहीं है। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द अनेकार्थी शब्द नहीं है? ठीक है, कौन सा अनेकार्थी नहीं है आपको बतलाना है। तो कनक, अनंत, महावीर, ये तो है, हत्या नहीं है, हत्या अनेकार्थी नहीं है। खड़ी बोली के सर्वप्रथम कवि माने जाते हैं, वेरी वेरी आईएमपी प्रश्न है, जल्दी से बता दीजिए कौन से माने जाते हैं कमेंट में खड़ी बोली के। तो सबसे पहले कवि जो माने जाते हैं वह है अमीर खुसरो, ठीक है। गोबर किस उपन्यास का पात्र है? कई बार पूछा गया है, फेमस उपन्यास है। तो गा से गोबर और गा से गोदान, लेकिन गबन कहना गबन क्यों नहीं, तो गोदान याद रखना है, गा में ओ की मात्रा यहाँ है, गा के में ओ की मात्रा यहाँ है, ठीक है, गो से गोदान, गो से गोबर, तो ऐसे याद रख सकते हैं कि गोबर का दान किया तो गोदान।
रत्नावली दोहा संग्रह किसके द्वारा रचा गया? रत्नावली किसकी रचना है, जल्दी से बता दीजिए। तो रत्नावली जो दोहा संग्रह है वह रत्नावली जी की ही रचना है, सरल बिल्कुल। आगे, ठेठ हिंदी का ठाट, वेरी वेरी आईएमपी रचना है, कई बार पूछी गई, मैंने देखा है बहुत से पेपरों में, मैंने देखा रचनाएं जो हैं रिपीट हो जाती हैं। तो आपको ऐसे ही हम निरंतर अभ्यास प्रश्न पत्र लगभग अभी तक 25 से 30 हमारे वीडियो आ चुके हैं और लगभग हमारा लक्ष्य है आपको 100 वीडियो का। तो आप चिंता ना करें, आप बस अपनी पढ़ाई करते रहें अच्छे से, हमारे पहले के वीडियो देख लें, आगे के देख लें। देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। चलें, ठेठ हिंदी का ठाट किसकी रचना है, जल्दी से बता दीजिए। ठेठ हिंदी का ठाट, तो आपको बता दें अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओम जी की रचना है ठेठ हिंदी का ठाट। जयचंद्र प्रकाश नामक महाकाव्य के लेखक कौन हैं? जयचंद्र प्रकाश किन्होंने लिखी, जल्दी से कमेंट में उत्तर बताएं। थोड़ा कठिन है लेकिन जिसने अच्छे से पढ़ा होगा बता सकता है। तो आपको बता दें जयचंद्र प्रकाश जो रचना है वह भट्ट केदार जी की रचना है। किन की रचना है? भट्ट केदार जी की। दोस्तों प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए वीडियो को लाइक करना और आगे भी शेयर करें और इस तरह आप हमसे जुड़े रहें। और पिछले वीडियो ना देखे हो तो प्ले लिस्ट में जा कर के जरूर देखें। यूट्यूब पर हमसे आप जुड़ जाएं, निःशुल्क तैयारी हम आपको निरंतर कराते रहते हैं। चलिए अगले वीडियो में आगे चर्चा करेंगे। जय हिंद।